Hello guys, welcome back to my YouTube channel Aero Scissors Vlog. तो गाइस आज हम लोग होंडा की CB unicorn के बारे में रिव्यू करने वाला है, पूरी बाइक का रिव्यू करने वाला है जो आजकल बहुत डिमांड में चल रही है bike, value for money bike है, उसका रिव्यू करने वाला है। तो चलो करते हैं रिव्यू। तो गाइस फ्रंट से बात करें तो फ्रंट वाला लुक वाइजर बहुत बड़ा मिल जाता है, बहुत बड़ा हेलोजन प्रोजेक्टर मिल जाता है, हेलोजन इंडिकेटर मिल जाते हैं। फ्रंट वाले टायर के बात करें तो आप लोगों को एट्टी बाई हंड्रेड का टायर मिल जाता है और एलॉय एलॉय व्हील्स अठारह इंच के मिल जाते हैं। टू फोर्टी एम एम की डिस्क ब्रेक मिल जाती है जो ए बी एस के साथ आती है। सिंगल चैनल ए बी एस आता है, ये देख लो ए बी एस की ब्रांडिंग। टू फोर्टी एम एम के डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं सिंगल चैनल ए बी एस के साथ। ए बी एस का full form anti lock braking system है। जो नॉर्मल ब्रेक होती है उसमें एकदम से ब्रेक लग जाती है। ये क्या करता है कि पकड़ता है छोड़ता है ऐसे करके टायर एकदम से लॉक नहीं करता है तो आप लोग गिरोगे नहीं, इससे ब्रेकिंग भी अच्छी हो जाती है और आपकी सेफ्टी भी रहती है। और फ्रंट वाले सस्पेंसर की बात करें तो टेलीस्कोपिक सस्पेंसर मिल जाते हैं और ये बड़ा सा मडगार्ड मिल जाता है। जो बाइक गिरती है तो आप लोग का पैर नहीं दबे और बाइक में कोई नुकसान ना हो इसलिए आता है, जो अच्छी बात है। रियर में बात करें तो पहले एग्जॉस्ट पे ये कवर मिल जाता है। तीसरा बैठेगा तो वो यहाँ पे पैर रखेगा तो स्लीपर या उसका शूज़ जलेगा नहीं। और सस्पेंसर की बात करें तो रियर में मोनोशॉक सस्पेंसर मिल जाता है। और टायर की बात करें तो हंड्रेड बाई नाइन्टी इंच के टायर मिल जाते हैं। जो एलॉय व्हील्स की बात करें तो अट्ठाईस के एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं और पीछे वन थर्टी एम एम का ड्रम ब्रेक मिल जाता है और पीछे गार्ड मिल जाता है। दूसरा बंदा बैठता है तो पकड़ने में आसानी होती है। यहाँ पे फुटरेस्ट वाला गार्ड मिल जाता है, जो बैठता है वहाँ यहाँ पे पैर रखेगा। और चेन कवर भी मिल जाता है तो उससे चेन क्लीन बार बार नहीं करना पड़ता है, चेन ज़्यादा गंदी नहीं होती है। जो कवर नहीं होता है तो चेन ज़्यादा गंदी होती है और उसका माइलेज पे भी असर पड़ता है। और कवर होने की वजह से चेन ज़्यादा गंदी नहीं होती है तो उसका माइलेज भी अच्छा रहता है। और साइड के फेयरिंग की बात करें, यहाँ पे यूनिकॉर्न की ब्रांडिंग मिल जाती है और यहाँ पे बहुत बड़ी फेयरिंग मिल जाती है आप लोगों को दोनों तरफ से। इसके फ्यूल टैंक की बात करें तो तेरह लीटर का फुल टैंक मिल जाएगा। उसके इंजन की बात करें तो one sixty two point seven C C का four stroke single cylinder two valve air cool engine मिल जाता है, जो पावर प्रोड्यूस करता है थर्टीन पी एस का seven thousand five hundred R P M पे और टॉर्क प्रोड्यूस करता है फोर्टीन एम एम का fifty five hundred R P M पे। वन सिक्सटी सी सी की बाइक है तो होंडा की बाइक है तो इंजन रिफाइनमेंट हो, रिफाइनमेंट बहुत ज़्यादा रिफाइनमेंट है और होंडा के इंजन भी लंबे समय तक चलते हैं और उसकी माइलेज तो अप्रॉक्स सिक्सटी तक तो आप लोगों को आराम से दे देगी, क्योंकि फैमिली पैक बाइक है तो यहाँ पे सीट भी बहुत बड़ी है, तो आप लोग फैमिली के साथ आराम से घूम सकते हो और पावर भी बहुत बढ़िया देती है, तो आप लोग सेफली राइड कर सकते हो आराम से, कोई दिक्कत नहीं होगी। इसमें बहुत बड़ा एडवांटेज क्या है मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि इसमें किक किक भी आती है और सेल्फ भी आता है, दोनों आते हैं तो आप लोगों को आसानी पड़ेगी। सेल्फ जब नहीं लगेगा तभी किक से काम चल जाएगा, तो यह बहुत बड़ा एडवांटेज है। और इसमें सिंगल हॉर्न मिल जाता है, आप लोगों को बजा के दिखाता हूँ। और यहाँ पे एनालॉग स्पीडोमीटर मिल जाता है, डिजिटल नहीं मिलता है क्योंकि उससे प्राइस और ज़्यादा हो जाएगी। तो, तो यहाँ पे आरपीएम मीटर बताता है, यहाँ पे स्पीडोमीटर है, यहाँ पे गियर लाइट बताती है, यहाँ के यहाँ पे इंडिकेटर लाइट बताती है, यहाँ पे डीपर लाइट बताती है, यहाँ पे इंजन चेक लाइट बताती है। इंजन में कोई प्रॉब्लम होगा तो यहाँ पे लाइट जल जाएगी, तो अभी नहीं जलती है, अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है इसलिए। इसमें ट्रिप भी आती है, यहाँ पे ये देख लो जीरो हो गई। ये रहा ओडोमीटर, ये रही ट्रिप मीटर। तो गाइस यहाँ पे इंजन किल स्विच मिल जाती है और अलग से सेल्फ मिल जाता है और यहाँ डिपर बटन मिल जाता है, इंडिकेटर बटन मिल जाता है और यहाँ पे हॉर्न का बटन है। और यहाँ पे हमने फोर सिग्नल वाला अलग से लगाया है, आप भी लगा सकते हो। और यहाँ पे एबीएस की लाइट भी मिल जाती है। और गाइस इसमें साइड स्टैंड कट ऑफ फ्यूचर भी मिलता है और दो स्टैंड मिलते हैं, बड़ा स्टैंड भी मिलता है और साइड स्टैंड भी मिल रहा है। और साइड स्टैंड पे इंजन कट ऑफ फीचर भी मिल जाता है। ये देख लो यहाँ पे इंजन कट ऑफ स्विच है और यहाँ पे गियर लीवर है, जो पीछे वाला नहीं है, सिर्फ आगे वाला आता है, एक ही डंडी आती है। तो आप लोगों को दिखाता हूँ कि side stand cut off feature क्या है। अभी बाइक चालू करके दिखाता हूँ। बाइक अभी न्यूट्रल है, देख लो। अभी मैंने बाइक ऑन की, अभी गियर डालता हूँ। ये फर्स्ट गियर डाला और हमने ये स्टैंड नीचे किया तो ऑटोमेटिकली बाइक बंद हो गई। ये फ्यूचर भी आता है जो बहुत अच्छा सेफ्टी फ्यूचर है। तो गाइस मैं आप लोगों को साउंड सुना देता हूँ।
तो गाइस होंडा की बाइक है, इसलिए होंडा बहुत रिफाइनमेंट कंपनी है, तो बहुत रिफाइनमेंट इंजन मिलेगा आप लोगों को, अच्छी माइलेज मिलेगी और फाइव स्पीड गियर बॉक्स मिलेगा आप लोगों को, एफ आई इंजन मिल जाता है आप लोगों को और कंफर्टेबल राइड मिल जा मिल जाती है, अच्छी पावर मिल जाती है, अच्छा टॉर्क मिल जाता है। तो आप लोग सेफली राइड कर सकते हो और फुल मज़े के साथ राइड सक, कर सकते हो। और उसकी एक्स उसके ऑन रोड प्राइस की बात करें तो ये आई थी तभी एक लाख बाईस हज़ार की थी, अब शायद दो तीन हज़ार बढ़ गए होंगे। तो गाइस ये बाइक 160 सीसी में बेस्ट बाइक है, फुल फैमिली बाइक है और अच्छे से राइड कर सकते हो आप लोग। और वैल्यू फॉर मनी भी है, तो माइलेज भी बहुत अच्छा देती है, तो आप लोग परचेस कर सकते हो। वैल्यू फॉर मनी बाइक चाहिए तो ये बाइक आप लोग ज़रूर ले सकते हो। और ये बाइक हम लोग टेस्ट ड्राइव करके भी आप लोगों को दिखाएंगे। तो गाइस वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, बाय बाय, टेक केयर। हमने गिव अवे वाला वीडियो भी डाला है तो आप जाके देख लेना और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना गिव अवे में भाग लेने के लिए। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, बाय बाय, टेक केयर।